पूरा का पूरा LED setup यहां मिल जाता है, diamond cut alloy wheels यहां पने को मिल रहे हैं, remote की यहां पर अपने को मिल जाती हैं, दोलों के दोलों, बिल्कुल premium features अपने को यहां मिल जाते हैं, leather positive मिल रहे हैं, tartan x1 बड़ी जबर्दस अप्ग्रेड होगी है, center में illuminated logo मिल जातो 10.25 इंच का यहां infotainment system मिल जाता है, अपने को adaptive guidelines भी हां मिल जाती है, SOS की button भी हां मिल रहे हैं, connected apps भी मिल रहे हैं, बहुत तगड़ा comfort अपने को यहां मिल जाता है, black पूरा किया हुआ है, roof को बड़ा जबर्दस looks आ रहे हैं, इसके refinement पहले से improve होगी है, नमस्कार दोस्तों, मैं हूं नित color and agree, बहुत ही जबर्दस इसमें suit कर रहा है, अब सारी चीज़े आज अपन डीटेल में देखने वाले हैं, इस variant के बारे में तो वीडियो काफी जादा informative हो रहने वाले है, तो वीडियो मैं इंट तक बने रही है, और चैनल में जो first time आए है, फटाफट से subscribe कर लीजे, और bell notification on कर देना, ताकि जब भी मैं वीडियो अपलोड करू, तो आप तक notification पहुँच जा, start करेंगे इसके pricing से, उसके बाद walk around देखेंगे, one by one अपन सारी details देखते हैं, तो सबसे पहले इसकी pricing में आपको बता देता हूँ, तो variant में आपको बता दिया, एक showroom price की बात करें तो य सारी जो contact details हैं मेरे description box में आपको मिल जाएगी, call करके आप visit करके आप सारी details ले सकते हैं, तो start करते हैं अब इसका walk around, सबसे पहले front profile देखें, और all जो road presence new Nexon में मिलता ना यार वो तो बहुत ही जबरदस अपने को मिल जाता है, और all width की बात करें तो 1804 mm की width अपने को मिल अब center में अगर देखें तो Tata का logo मिल जाता है, piano black में अपने को center में grill मिल जाती है, और नीचे side अपन आते हैं तो यहाँ पे जो grill का design है, अब change हो गया है, skid plate भी यहाँ पे अपने को दिखरी है, और साथ में जो new feature है, 360 degree camera वो भी अपने को मिल जाता है, दो front parking sensors भी यहाँ अब headlamps के अगर setup की बात करें, तो देखें ऊपर side अपने को DRLs मिल जाते है, साथ में यहाँ पे अपने को floating style में sequential turn signals भी मिल जाते है, नीचे side अपन आते हैं तो यहाँ पे अपने को LED projector headlamps मिल जाते है, नीचे side उसके अपने को fog lamps मिल जाते है, वो भी LED है, मतलब पूरा का LED setup यहाँ मिल जाते है, और साथ में यहाँ पे देखिए, अपने को ear dam भी मिल जाते है, मतलब जहां से aerodynamic बनाया गया है, पूरी तरीके से, तो front profile से देखें तो देखें ऐसे कुछ looks अपने को मिल जाते है, Tata, Nexon, Fearless, Plus, SDT variant के, तो अब चलते हैं, इसके side profile के side में, तो looks की बात करें, तो चारो ही side से face lift वाली Nexon, बड़ी तगड़ी अपने को मिल जाती है, अब देखें, side profile में अपने को cladding काफी बढ़िया मिल जाती है, साथ में ground clearance भी बहुत जबरदस इसमें मिल जाता है, 208 mm का यहाँ पे अपने को ground clearance मिल जाता है, काफी capable बनाता है अपनी Nex अब देखें, यहाँ पे जो wheels है, इसमें new design अपने को alloy wheels मिल जाते हैं, diamond cut alloy wheels यहाँ अपने को मिल जाते हैं, टायर के section की बात करें, तो 215, 60, R16, 16 इंच की यहाँ पे अपने को wheels मिल जाते हैं, front में disc brake मिल रहे हैं, और rear में मिल जाते हैं, अपने को drum brake, तो यह इसके braking का setup है, अब ORVM की अगर बात करें, तो देखे, piano black में अपने को ORVM मिल जाते हैं, 360 degree camera का एक camera अपने को यहाँ मिल जाते हैं, turn signals भी integrate की हुए हैं, और यह जो ORVM है न, electrically adjustable और foldable, दोनों option मिल जाते हैं, अब A pillar, B pillar पूरा blacked out की हुए है, upper section जो है न, पूरा blacked out अपने को मिलने वा key अपने को मिल जाती है, दोनों के दोनों और functions की बात करें, तो lock, unlock, follow me, add lamp और boot unlock करने का option मिल जाता है, अब lock करने में, ORVM अपने fold भी हो रहे हैं, और welcome feature भी यहाँ आप देख सकते हैं, अब rear side का भी अपन देख लेते हैं, एक बार मैं आपको यह देखे, follow me, add lamp on करके खा देता हूं, तो देखिए, ऐसा कुछ अपने को setup मिल जाता है, rear का, पूरी collected यहाँए, tail lamp, swillery, बाकी अपन देखते हैं, details में, तो इसको अपन आफ कर देते हैं, तो चाबी में इतने कुछ features अपने को मिल जाते हैं, पीछे Tata का logo, तो चलिए चाबी को अपन रख लेते ह इसी आते हैं, तो देखिए, shoulder line में भी अपने को piano black finish मिल जाती है, अब door handles अपने को body color मिल जाते हैं, और उस side में अपने को request sensor मिल जाता है, मतब एक ही side request sensor मिलेगा, passenger side अपने को नहीं मिलता है, driver side मिल जाता है, अब side profile में अगर देखें, तो इसमें जो dimensions है न, वो अपने को under और 4 मिटर मिलती है अपनी टाटन एक्सान, और और लेंथ की बात करें, तो 495 mm की और और लेंथ मिल जाती है, width में आपको बता दिया, wheel base की बात करें, तो 2498 mm के हैं अपने को wheel base मिल जाता है, काफी बढ़िया space मिलता है अंदर और वो भी अपन अंदर जाके चेक करने वाले तो side profile यहां से complete होती है, ground clearance में आपको बता दिया, 208 mm पर है ground clearance मिल जाता है, तो चलिए अब side profile में सारी चीज़े complete होती है, अब चलते है इसके rear profile के side में, तो rear profile में पर जैसी आते हैं, तो top side में अपने को shark fin 19 पी दिख रहा है, अब यहाँ पे hidden अपने को wiper भी मिल जाता है यहाँ पे दिख रहा है अपको, तो यह देखिए फोकस हो गया, तो hidden कर दिया wiper बिल्कुल premium features अपने को यहाँ मिल जाते हैं, new Tata Nexon में, अब center में अपने को Tata का logo मिल जाता है, नीचे Nexon की बैजिंग मिल जाती है, और एक camera अपने को यहाँ मिल जाता है, दो reverse parking sensors, नीचे kit plate, दो reflectors के साथ में, दो reverse parking lamp भी मिल जाते हैं, अब tail lamps की बात करें, तो turn signals भी अपने को floating style में यहाँ मिल रहे हैं, और जो अपने brake lamps है, पूरा का पूरा यहाँ पे LED setup दिया हुआ है, अब पूरी connected यहाँ पे LED tail lamps मिल जाते हैं, rear profile से देखें तो देखें, ऐसे कुछ looks मिल ज function यहाँ अपने को मिल जाता है, अब देखें, यहाँ पे भी अपने को 12V का power socket दिख रहा है, अंदर अगर देखें तो दो hook यहाँ पे दिख रहे हैं, एक charging socket 12V का, और इस side भी अपने को 2 hooks मिल जाते हैं, वो भी 3 kg की load carrying capacity के साथ में, boot space की बात करें, तो पहले से improve हो गया है, 382L का यहाँ पे अपने को boot space मिल जाता है, boot light भी है अपने को दिख रहे हैं, और इसके नीचे मिल जाता है अपने को spare wheel, वो भी 16 इंच का अपने को यहाँ देखने को मिल जाता है, तो यहाँ से इसको कर देते हैं, बंद ऊपर अपने को cladding भी मिल जाती है, तो rear profile में मुझ 17218 के अपिल का petrol engine में, क्योंकि turbo charge petrol मिल रहा है, तो 17218 के अपिल claimed mileage मिलता है, उसके बाद में अगर आप अच्छे से drive परेंगे, तो आपको इससे जादा का भी mileage मिल जाएगा, तो मुझे लगता है अब exterior में सारी चीज़े अपने देख लिए, अब चलते हैं interior में और देख मिल जाता है, अब देखी ये पूरा soft touch अपने को मिल जाता है, साथ में चारो power window के बटन, driver side अपने को one is down function मिल जाता है, नीचे bottle holder और dedicated umbrella holder भी हैं मिल रहा है, speaker का अगरे यहां मिल जाता है, speakers की बात करें, तो चार speaker के साथ में चार्ट विटरस भी मिल रहे हैं, और ये देख पर अपने को hydrist है वो भी adjustable मिल जाते हैं, अब चलते हैं अंदर, बड़ा premium महावल है यार अंदर, चलते हैं और देखते क्या क्या features मिल जाते हैं इस variant में, तो seat को कर लेते हैं थोड़ा पीछे, जिससे सारा भी एकदम clear हो जाएगा, तो ये देखिए, तो एक बार जो dashboard के looks ह ना वो check out करिए, काफी बड़िया premium interiors मिल जाते हैं अपने को Tata next on में, अब one by one अपन सारी चीज़े देखते हैं तो जो नाए भाई लोग जुड़े हैं फटाफट से subscribe कर लो और bell notification on कर दो ताकि जब भी मैं video upload करो ता आप तक notification पहुच जाए, हमेशा की तरह बाई subscribe करना ब अपने को cruise control भी मिल जाता है, adjustment की अगर बात करें तो tilt मिल जाता है, telescopic option नहीं मिलता है, left side में अगर देखे तो wiper की controls और right side में अगर देखे तो headlamps की control मिल जाते हैं, दोनों के दोनों function अपने को automatic मिल रहे हैं, अब cluster की अगर बात करें तो उसके लिए अपने को on करना अपना instrument, cluster पूरा का पूरा digital कर दिया है, यार, टाटान एक्सोन बड़ी जबर्दस अपग्रेड हो गई है, अब one by one देखते हैं, तो cluster में अपने को क्या मिल जाता है, देखे, voice command के भी features मिल रहे हैं अपने को यहाँ पे, connected जो apps है ना, वो भी मिल जाते हैं, अब अपने को autometer, कितनी अपनी गाड़ी चलेगी, मतलब range दिखा रहा है, city mode, मतलब बहुत सारे यहाँ पर information मिल जाते है, fuel gauge इस site दिया है, और इस site temperature gauge, अब इसको अगर change करना है, तो इसको पर जैसे click करते हैं, तो देखिए, TPMS दिखा रहा है, tire to tire pressure, navigation, media, notification, तो बहुत सारे features यहाँ अप automated logo मिल जाता है, यह भूल गया था मैं, अब देखिए, center console की बात करें, dashboard की बात करें, तो 10.25 inch का यहाँ पर infotainment system मिल जाता है, अब यह connect करता है Android और Apple CarPlay को, यहाँ पर साथ में अपने को EQI दिखा रहा है, मतलब inbuilt air purifier भी मिल जाता है, connected apps यहाँ मिल जाते हैं, और बहुत स screen में अपने को view यहाँ पर दिखा रहा है, अब देखिए, यह 2D में है, और 3D में अपन जैसे click करते हैं, तो quality देखिए यार, बहुत तगड़ी quality अपने को यहाँ मिल जाती है, अब इस side इसलिए दिखा रहा है black, क्योंकि अपने जो दरवाजे हैं, वो open है, तो इसको अप अंदरी हुआ है, अच्छे से, तो यह अपन ने बंद किया, तो यह देखिए, काफी बढ़िया quality अपने को मिल जाती है, और clarity देखिए, बड़ी जबरदस मिल जाती है, अपने को adaptive guidelines भी हाँ मिल जाती है, तो चलिए, अब इसको open off कर देते हैं, तो यह किया है, मैंने off, नी 60 degree camera के लिए button, fog lamp का button मिल जाता है, और यहाँ पे automatic climate control भी अपने को मिल जाता है, अब देखिए, 6 speed का manual gearbox मिल जाता है, उपर leather wrap किया हुआ है, अब reverse camera की quality तो मैंने आपको दिखा दी, अब यहाँ पे अपने को modes की button मिल जाती है, city, eco और sports, यह 3 modes मिल जाते हैं, यहाँ बहुत जबर्दस perform करती है, sports mode में, feel करके देखना आप, petrol engine बहुत बढ़िया, इसमें मिल जाता है, refinement पहले से improve हो गया है, और mileage भी अब improve हो गया है, अब पीछे side अपने को wireless charger मिल जाते है, premium features भी आप देख रहे हैं न, one by one, handbrake मिल जाता है, chrome tip के साथ में, और dedicated armrest मिल जाता है, वो बटन मिल जाता है, काफी deep है, और dedicated light भी दूल जाती है, और organizer भी यहाँ अपने को मिल जाता है, तो चलिए front के सारे features अपने देख लिए, कहां या, अभी तो यह रहे गया, ticket holder मिल जाता है, center में IRVM मिल जाता है, जो auto dimming function के साथ में आता है, cabin light जो की LED है, और यहाँ पे देखे, sunroof open हो गया है, single click में, और काफी wide opening यहाँ अपने को मिल जाती है, तो बहुत बढ़िया sunroof यहाँ अपने को offer और इसको open click करते हैं, तो single click में यह बंद भी हो जाता है, अब blind को अपने को manually बंद करना पड़ेगा, तो यह हो गया, तो front के सारे features हो गया, अब बात कर लेते हैं, इसके safety features की, तो यहाँ पे अपने को 6 air back का setup क्यों होगा है, ABS मिल जाता है, EBD मिल जाता है, अब यार एक चीज तो अपन भोली रहते है, अब देखी, यहाँ पे अपने को 12 volt का power socket मिल जाता है, एक USB connectivity मिल जाती है, और साथ में एक type C का charging socket मिल जाता है, तो अब हो window की button, नीचे bottle holder और speaker का grill मिल जाता है, अब rear seats की बात करें, तो seat की width देखें, आपको समझ में आरा बड़ा जबर्दस यहाँ comfort मिल जाता है, adjustable अपने address मिल जाते है, dedicated armrest के साथ में, अब बैट के अपन देख लेते हैं, कितना space मिल जाता है, यहाँ पे, तो मेरी जो height है 59 है, और मेरे height के according, यह जो seat है नवा adjust है, तो leg room देखिए, काफी बड़िया मुझे leg room मिल रहा है, under the height support की बात करें, तो वो भी काफी बड़िया मिल रहा है, बहुत comfortable seat से, हर बार की तरह मैं इस बार भी बोलूगा, बहुत तगणा comfort अपने को यहाँ मिल जाता है, अब 60-40 split seat के स हाथ में भी option मिल जाता है अपने को, और तीन passenger यहाँ बहुत आराम से travel कर सकते, कोई issue नहीं है, rear AC vents भी आपने को मिल रहे है, और charging sockets भी मिल जाते, एक type A का, और एक type C का, नीचे minor सा अपने को hump मिल जाता है, उपर sunroof में आपको दिखाने की कोजिश करता हूँ, देखिए, अपने को मिल जाता है, बहुत बढ़िया साइस का, यहाँ पर sunroof मिल जाता है, और एक चीज़ नोटिस करिए अपने, black पूरा किया हुआ है, roof को बड़ा जवर्दस looks आ रहे हैं इसके, अब यहाँ पर अपने को एक hook मिल जाता है, और एक set, बतलब दो hooks भी यहाँ मिल जात है, तो बहुत बढ़िया comfort मिल जाता है, अपने को Tata Nexon की rear seats में, अब चलते हैं इसके engine में की तरफ और बाकी बाते अपन वहाँ पर करेंगे, यह देखिए, यहाँ पर pull करके अपन जो अपने seat belts है ना उसको भी adjust कर सकते हैं, तो अब चलते हैं, अब open करने के लिए bonnet को द इंजन, पावर बहुत जबरदस यहां मिल जाती है, अब वो कितनी मिलती है, 118BHP की पावर मिल जाती है, साथ में 170NM का टॉर्क यहां मिल जाता है, पावर और performance बहुत तगड़ी हां मिलने वाली, साथ में ABS-EBT की यहां पर unit मिल जाती है, उपर extra insulation मिल जाता है, NWH level control करने लिए, refinement पहले से improve हो गया, साथ में mileage भी यहां पर आपको improved मिलेगा, तो यह था आपने पास Tartan Exxon का Fearless Plus SDT variant, तो features काफी बढ़िया यहां आपने को मिल जाते है, साथ में जो comfort मिल रहा है ना यार वो भी बहुत तगड़ा आपने को मिल जाता है, तो मुझे लगता है आप के सारे doubts जो है ना clear हो गए होगे, अब कुछ रहे गया होगा, तो आप मुझे comment कर सकते हैं, उसका जो answer है, मैं जल्दी से जल्दी देने की कोशिश करूँगा, तो चलिए इसकी जो pricing है, वो मैं आपको एक और बार बता जाता हूँ, एक शो रोम price की बात करे तो यह अपने क पचास हजार में आजाती है, तो आन रोड प्राइस की बात करे तो यह लगबग अपने को 15,60,000 में आन रोड आ जाती है, और content details मैंने share कर दिये, पॉल करके आप बाकी information ले सकते हैं, तो चलिए वीडियो में इतना ही रखते हैं, कैसी लगी है, कार प्लीज मुझे comment करके ज चैनल को, thank you so much, Jai Hind!